आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो बसे crop करो और तुरंत video solution पाओ Download now Hello guys, question करते हैं question क्या है? Find the semi-interquatile range coefficient of the quartile division in the frequency distribution of literacy rate in the states in the India during 2001 हमें यहाँ पर semi-interquatile range and coefficient of quartile division निकालनी है हमाई बस frequency distribution दी हुई है किसकी? Literacy rate की, states की और वो हमारे इंडिया की है और किस time की है यह? 2001 की है Literacy rate given है and number of states given है So, हमें यहाँ पर सबसे पहले क्या निकालना है? semi-interquatile निकालना है So, इसके लिए हमें Q1 and Q3 चाहिए So, क्या करना होगा इसके लिए हमें? सबसे पहले हम table बनाते हैं and table से हम क्या निकालेंगे? cumulative frequency So, 47 to 51 then उसके बाद 51 to 55 55 के बाद next क्या हो जाएगा? 55 to 55 to कितना हो जाएगा? 59 59 to 63 63 to 67 6 के बाद क्या है? 67 के बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे? 67 to 71 71 to 75 75 to 79 next उसके बाद 79 to 83 83 to 87 and 87 to 91 यह हमाई बास given है? अब हमें क्या करना है? frequency देखनी है क्या है इसकी? frequency जो given हमाई पास हो वो क्या-क्या है? 1, 2, 1 then 3 then 4 8, 2, 2 उसके बाद next क्या है? 6, 0, 3 यह given है? अब उससे हम cumulative frequency निकाल लेंगे 1 होगा then 3 हो जाएगा 4 हो जाएगा 7 हो जाएगा 11, 19 19 के बाद 21, 23 29, 29 and then 32 So, सबसे पहले अब हमें क्या निकालना है? Quartile 1 के लास निकालेंगे So, क्या हो जाएगा यहाँ पे? and by 4th item हो जाएगा and by 4th item हो जाएगा हमारे यहाँ ठीके? So, हम क्या करेंगे? यहाँ पे 32 divided by 4 केतना आ जाएगा यह? 8 आ जाएगा So, हमारी value यहाँ पे क्या आ गई? 8 आ गई है अब हम यहाँ से Quartile के value निकाल लेते हैं परे देखते हैं कि 8 जो है यह कहा लाए करता है? यह 7 and 11 के बीच में लाए करता है So, 11 हमारा आ जाएगा इसकी जो class हो जाएगी 63, 2 क्या हो जाएगा? 63, 2, 67 जो है यह हमारी Quartile 1 के class हो जाएगी So, Quartile 1 class कितना है? Quartile 1 class equal to 63, 63 to 67 ठीक है? So, और यह जो हमारा हमारे Quartile 1 के formula में use होगा as a Quartile 1 F और जस इससे अबब वाला cumulative frequency use होगा as a and हमारी class size क्या हो जाएगी यहाँ पे? 67 minus 63 that is equal to 4 So, हम सबसे पहले क्या लिखते है? Formula Q1 equal to lower limit plus and by 4 divided by divided by कितना हो जाएगा? cumulative frequency divided by frequency multiply by i Class size सब निकाल लिया है lower limit हमारे class size का lower limit होगा हमारी Q1 का that is 63 and by 4 कितना है हमारा? 8 है 8 में क्या minus कर देंगे हम यहाँ पे? frequency, cumulative frequency जो 7 है और हमारे जो क्या है? हमारी यहाँ पे जो हमारी frequency है वो है 4 and class size भी 4 गेवन है so cut कर दिया और हमारी final value Q1 के कितनी आ गई? 64 आ गई अब हम Q3 निकालेंगे Q3 के लिए हमें वह से पहले क्या करना होगा? हमारी class size देखना होगा Q3 का so 3 and by 4th item so क्या हो जाएगा यह? हमारा जो item हो जाएगा 24 हो जाएगा ठीक है? 24th item हम cumulative frequency में देखेंगे यह कहां लाई करता है? यह हमारा 23 and 29 की बीच में लाई करता है so 79 यह 284, 83 जो है यह Q3 क्लास हो जाएगी 6 as a frequency यूज़ होगा 23, 23 as a cumulative frequency यूज़ होगा हमारे Q3 को निकालने के लिए Q3 का जो formula है वो क्या है? Q3 equal to lower limit plus 3 and by 4 minus cumulative frequency divide by frequency multiply by class size so यहाँ पे हमारा lower limit कितना हो गया? lower limit 79 हो गया हमारेक light size का lower limit plus 24 24 में हम क्या करेंगे यहाँ पे? 24 में हम cumulative frequency 23 minus करेंगे divided by frequency 4 multiply by frequency क्या है? 6 and multiply by size 4 cut हो गया यह, यह 3 हो गया, यह 2 हो गया so क्या value आई? 79 plus यह हो गया हमारा 2 by 3 तो कितना आगया यह? यह जो value आई हमारी क्या आई? 79 plus 0.66 so क्या हो गया यह? 79.66 यह Q3 की value आगई so यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं? अब हम जो है क्या निकाल सकते हैं? हमारी कौन सी value? semi-intracontile की value क्या होगी? Q equal to Q3 minus Q1 divide by 2 so क्या हो जाएगा? 79.66 minus क्या हो जाएगा इसमें हमारा 64 divided by 2 तो कितना आजाएगा? minus होके यह minus होने के बाद जो हमारी final value हो आएगी वो क्या आएगी है? देखने के लिए हम minus करते हैं 66515 divided by 2 तो कितना आगया? 7.84 आगया अब यह तो value निकाल ली अब हम निकाल लेंगे coefficient of quartile deviation VQ ठीक है? क्या होगा इसका formula? Q3 minus Q1 प्लस Q3 प्लस Q1 ठीक है? value पुट करते हैं हम सबकी इसमें क्या-क्या value आएगी? हमारी जो यहाँ value आएगी वो हमें यहाँ प्लस क्या करना है? पुट करना है सो 70 क्या हो जाएगा यह? 79.66 minus 64 divided by divided by क्या हो जाएगा? 79.66 plus 64 इसको solve करके जो हमारी value आएगी वो आएगी 0.11 ठीक है? इसको हमें 11% भी कह सकते हैं यह 0.11 भी कह सकते हैं तेंक यू क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आएएटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटनेटा यह वाट्साप कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्सो पर